बेल आइकन दबाइए और MotorOctane के वीडियोस सबसे पहले पाइए।
कार का टायर चेंज करना कुछ लोगों को काफ़ी मुश्किल लगता है, लेकिन ये मुश्किल नहीं, बहुत आसान है। आज हम आपको बताएंगे कि आसानी से बिना थके 5 मिनट में आप कार का टायर कैसे चेंज कर सकते हैं। देखते रहिए MotorOctane. सबसे पहले ये याद रखिए कि जैसे ही आपका कार का Tyre Puncture होता है, अपनी कार को आप रोड के लेफ्ट साइड में लेके रोक दीजिए। ये भी इंश्योर कीजिए कि नीचे का सरफेस फ्लैट है। उसके बाद आप अपने हैजार्ड लैंप्स ऑन कर दीजिए और आपके कार के बूट में ये एक ट्रायंगल है जिसे आप निकाल के इस तरह से आप इसको ज्वाइन करके कार के पीछे थोड़े डिस्टेंस पे आप इसको रख दीजिए। टायर चेंज करते समय आपके पास बेसिक टूल्स होना बहुत ज़रूरी है। ये है जैक, जैक हैंडल और व्हील स्पैनर। ये चीज़ें हर कार में आती हैं और आप इंश्योर कीजिए कि आपकी कार में ये हमेशा हों। एक और बात का ध्यान रखिए कि जब भी आप अपने कार के टायर प्रेशर चेक कराते हैं तो सिर्फ चार टायर ही नहीं बल्कि आपका स्पेयर व्हील यानी स्टेपनी को भी चेक कराइए। एक और चीज़ जो आपको काफ़ी हेल्प करेगी वो है सेफ्टी ग्लव्स। मैंने सेफ्टी ग्लव्स पहने हुए हैं जो आपको मार्केट में भी मिल जाएंगे और ऑनलाइन भी। व्हील खोलने से पहले ये इंश्योर कीजिए कि आपकी कार गियर में है और इसका हैंड ब्रेक भी खिंचा हो। इससे क्या होगा कि कार रोल ऑन होने से बच जाएगी। जैक लगाने से पहले व्हील नट्स को लूज़ कर लें। इसके लिए आप अपने पैर का इस्तेमाल कीजिए और इन्हें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाइए। वो भी पहले आप ऑपोजिट नट्स को खोलिए।
व्हील नट्स को लूज करने के बाद आप जैक को कार के नीचे फिट कीजिए। ध्यान रहे कि जैक को केवल जैकिंग पॉइंट पे ही लगाएं जो व्हील के नज़दीक होता है। और जानकारी के लिए आप अपने कार के मैनुअल को भी रेफर कर सकते हैं। जैक को अच्छी तरह फिट होने के बाद आप जैक हैंडल की मदद से कार को ऊपर उठाएं। कार को उतना ही ऊपर उठाएं जितने में व्हील आसानी से निकल सके। अब आप व्हील नट्स को पूरी तरह खोल दें और व्हील को बाहर निकाल दें। कभी-कभी व्हील टाइट हो जाता है, जैम हो जाता है, तो इसे थोड़ा सा हाथ से या पैर से साइड में मार के आप इसे बाहर आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आपकी कार में एलॉय व्हील्स लगे हैं तो ध्यान रखिए कि जब आप व्हील को नीचे रखें तो इसका फेस ऊपर की तरफ होना चाहिए। अगर आप नीचे की तरफ रखेंगे तो शायद इस पे स्क्रैचेस पड़ सकते हैं। अब आप अपने स्पेयर टायर को वहां फिट कीजिए और व्हील नट्स को भी लगाइए, मगर उसी तरह जिस तरह आपने उन्हें खोला था, यानी ऑपोजिट साइड के व्हील नट्स। इसके बाद आप ध्यान रखिए कि आपको व्हील नट्स को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है और इन्हें टाइट करना है, मगर पूरी तरह मत कसिए।
अब धीरे धीरे आप जैक को नीचे कीजिए ताकि कार पूरी तरह नीचे आ जाए। जैसे ही कार पूरी तरह नीचे आ जाए, आप व्हील नट्स को पूरी तरह से कस दीजिए।
तो आपने देखा कि आसानी से बिना किसी स्ट्रेस के आप टायर कैसे चेंज कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 5 मिनट में। क्या ये वीडियो आपको पसंद आया? अगर हाँ तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए, MotorOctane को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए ये चैनल।